हालो प्रेंस आप सभी को मेरा नमस्कार आज हम डोजा बनाने चलने हैं तो हमने मुंग दाल भी बो लिया है लगबक साता घंटे भी बो लिये थे इसको दुल के रख लिए हैं और इधर हमारा चावल है और इसमें चना दाल कुछ डाल दिये हैं इसको मिक्सी जार में पीसिं दिया है इसको डाल दे रहे हैं पानी डाल दे रहे हैं और इसको पीस दे रहे हैं थोड़ा ही बनाना है इस तरीके से मिसको पीस लिए हैं बहुत बारीक है हमारा और गाढ़ा भी है जाला पतला नहीं है इसमें हम अधा छोटा चमच मिठा सोड़ा डाल रहे हैं अधा तरीके से प्राइब लगभग 10 मिन तक तकि इसको हम इस तरीके से फेट लिए हैं देख लीजिए अभी इसको रख दे रहे हैं यहम शेक्ट गरम हो रहा है तो चल नहीं बनाने ज़ी तक हम ता रखे गरम हो गया है तो इसमे पानी ढया के तुरा ठंडा कर लेंगे इसको लगा दे रहे हैं अब इसमें बेटर डाल के बनाएंगे अब इसको बना दिये हैं अब इसको पकाएंगे अब लगा देंगे ओपर हलका स्वाइल लगा देंगे इसको छोड़ देंगे थोड़ी देर पके हैं मैं से छोड़ देते हैं इसको यह हमारा हो गया है तो धीरे-धीरे किनारे से छोड़ने लगा है यह देखिए इसको इस तरीके से करके निकाल देते हैं यह निकल गया है इसको हम अलका से पलड़ देते हैं दोनों तरफ से लेते हैं यह देखिए कितना अच्छा मारा पक गया है इस तरह हम दबा कि इसको सेख लेते हैं इसमें हम आलू मसाला बनाये इसको रख लेते हैं इस तरीके से तरीके से हमाहार बना लेए के सते या यालु लगा देते हैं निकाल लिए पडिक इस तरीके से हमारत यार्वा में आसे लोग जरूर बताइए कि कैसे बना है कैसे नहीं और हमारा तरीका पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा प्रीज दोस्तों धन्नवाद